जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे HPPSC का प्रीवियस ईयर पेपर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे हिंदी के क्वेश्चंस, जो आपका HPPSC का पेपर वन होने वाला है क्लास थ्री के एग्ज़ामों का। देखिए, उसमें उन्होंने बोला गया है उनके द्वारा कि आपके ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे हिंदी सेक्शन के। उसके रिगार्डिंग ही वीडियो है। आपको पता होना चाहिए कि HPPSC हिंदी के कौन-कौन से टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करता है, तो आपके लिए पेपर वन निकालना आसान हो जाए, यही हमारी कामना है। ये वीडियो आपकी इंपॉर्टेंट है HPPSC, फिर आपकी पुलिस का कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे हो कांस्टेबल चाहे हो एसआई, फिर HRTC Conductor और ड्राइवर के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के लिए, सारे सारे नाम नहीं लिख सकता हूँ यहाँ पर, तो इतना जान लो कि जिस एग्ज़ाम में आपके हिंदी के क्वेश्चन आते हैं उन सब एग्ज़ामों के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो इस वीडियो को। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। इस वीडियो को आप एक mock test as a mock test paper लगाना, ठीक है। एंड ऑफ द वीडियो आपको बताना है कि आपके मार्क्स कितने आते हैं। पहला क्वेश्चन पढ़िए, जो भी हम पेपर डिस्कस कर रहे हैं इसका 87 सीरियल नंबर चल रहा है। आगे नाथ न पीछे पगहा, इस लोकोक्ति का आपको अर्थ नहीं बताना है, इसमें सिर्फ और सिर्फ नाथ शब्द का अर्थ बताना है। बाकी पेपरों में क्या होता है, सिंपल सा इसमें मुहावरे पूछ लिए जाते हैं, जहां लोकोक्ति पूछ लिया जाता है कि आपको पूरे के पूरे का अर्थ बताना है। बट HPPSC ने क्या करता है कि HPPSC सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड चुनता है और उसका अर्थ आपको पूछता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका बैल की नाक की रस्सी। नेक्स्ट 82, अनभिज्ञ शब्द में उपसर्ग के संयोजन का कौन सा रूप सही है? आपको अनभिज्ञ शब्द को तोड़कर लिखना है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option D is the correct answer. HPPSC का लेवल आप देख सकते हो खुद। बाकी पेपरों में जैसे hp police होगी, फॉरेस्ट गार्ड होगी या कोई भी अन्य पेपर होगा, उसमें क्या बोलते हैं कि अनभिज्ञ शब्द का उपसर्ग आपको बताना है, सिंपल सा। उसमें अ होगा, अन होगा, अ व होगा, इस प्रकार के ऑप्शन होंगे। सिंपल सा उपसर्ग बताकर आपको बताना होता है पेपर में। बट HPPSC ने किया क्या किया इसमें, उसने बोला कि इस पूरे शब्द को तोड़कर उपसर्ग के संयोजन का सही रूप लिखिए। ठीक है, लेवल देख सकते हो आप। क्वेश्चन तो ये भी हिंदी के ही पूछ रहे हैं, बट लेवल मैटर करता है। Next 83, third question of the video, अपराह्न शब्द का अर्थ। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका option B is the correct answer, दोपहर के बाद।
84, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? प्रशिष्ट कैसे लिखते हैं? इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer, प्रशिष्ट ऐसे लिखते हैं। Fifth question of the video, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? बी सी डी पढ़िए। उसने अनेकों ग्रंथ लिखे, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं देते, इस पर्वतीय क्षेत्र में सर्वत्र शांति है, क्या यह संभव हो सकता है? इसमें कौन सा वाक्य जो है वो शुद्ध है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer. 86, sixth question चल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्व है? बताइए। आपको ये वाला टॉपिक भी अच्छे से आना चाहिए, तत्व और तत्सम शब्द। इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer. Eighty seventh, seventh question attempt करें। अमरण का समास विग्रह आपको बताना है क्या हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option C is the correct answer, मरण तक। Eighty eighth, eighth question of the video, चीरनतन का विलोम शब्द क्या है? बताइए। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer. Eighty ninth, ninth question चल रहा है, वर्ण शब्द का सही पर्यायवाची चुनिए। अगर आपने पर्यायवाची शब्द पढ़े होंगे तो आपको इसमें जरा भी कठिनाई नहीं आने वाली है। विपिन। Next ninetieth question of the video, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, आप बताइए आपके 10 में से कितने मार्क्स आए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option B is the correct answer, सौंदर्य। देखिए आप पेपर में जो भी पेपर इसमें H P P S C paper लेगा ना, आपका सेक्शन हिंदी के आएंगे 20 क्वेश्चन। आप ये वाला टॉपिक तो नोट कर लो ना, पहले हेडिंग डालिए टॉपिक का, ये वाले मुहावरे और लोकोक्तियाँ डालिए हेडिंग, मुहावरे और लोकोक्तियाँ। दूसरा हेडिंग डालिए, आपको पढ़ना है, फोकस रखना है अच्छे से उपसर्ग और प्रत्यय टॉपिक पर।
फिर ये वाला अर्थ टॉपिक शब्द टॉपिक से ही कंप्लीट हो जाएगा आपका, जिसमें आप पढ़ोगे तत्सम और तत्व शब्द। नेक्स्ट शुद्ध वर्तनी टॉपिक लगाओ टिक, बुक है तो बुक पर लगाइए और कॉपी है तो कॉपी पर नोट कर लिए, कर लीजिए। नेक्स्ट है आपका शुद्ध वाक्य, फिर तत्व और तत्सम शब्द का टॉपिक, फिर क्वेश्चन पूछता है ये समास पर, फिर विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द, फिर विशेषण जैसे आपका संज्ञा हो गया, सर्वनाम हो गया, विशेषण हो गया, क्रिया विशेषण हो गया, वो वाले टॉपिक टिक लगा लो। अब बताओ आपको Video कैसी लगी और दस में से आपके कितने मार्क्स आए हैं। आप लेवल देख सकते हो, इस प्रकार से ही आपको पढ़ने हैं ये टॉपिक, ठीक है। पूरी लोकोक्ति का अर्थ नहीं पूछता है, सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड का अर्थ पूछ रहा है। पूरे के पूरे अनभिज्ञ का उपसर्ग नहीं पूछ रहा है, इसका संयोजन पूछ रहा है कि इसे तोड़कर लिखिए। बाकी पेपरों में क्या होता था, इसमें सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ऑप्शन देने हैं आपको कि उपसर्ग बताओ, अ, अन, फिर अब, आव, इस प्रकार से आप उपसर्ग चुन लोगे, ठीक है। बट लेवल देख सकते हो आप HPPSC का। यदि आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगी तो आपको पता है आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रेस करना है और यहाँ पर प्रेस करना है और यहाँ पर प्रेस करना है। अगर आपको इस Video की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे साथ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ सकते हो। इसका लिंक जो है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।